कैसे हैं मैं सीमा में आपने चैनल में आपका स्वागत कर तो मैंने अब कभी आप को समझ क्तुक्त में मत वह वाल ant कि कौन-कौन से वैक्स होते हैं और इस मोसम में आपको कौन सा वैक्स करना चाहिए तो कफी सारे वैक्स अभी मार्केट में कफी सारे वैक्स आ रहे हैं होट वैक्स कोल्ड वैक्स तो आते ही हैं कफी सारे ब्रांड आ रहे हैं मिल्क वैक्स आ रहे हैं चॉकलेट वैक्स आ रह करना चाहिए घर पर कौन सा वैक्स अच्छा होगा किसे फुल मॉस्टराइजर मिलेगा इस तरह के काफी सारे कमेंट सारे थे तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको कौन सा वैक्स घर पर लाकर आराम से करना है जिससे आपकी रैशिश प्रॉब्लम बहुत से लोगों को क् पता नहीं कौन कौन से वैक्स बहुत सारे वैक्स निकलाई है तो मैं आज आपको कुछ वैराइटी बताने वाली हूं जो मैं पालर में बहुत जादा यूज़ करती हूं और आप घर बेठी हुए कर सकते हैं और अफ़रडबल रेट में ब्लुकुल आपके बज़र्ट में होगा मैं इस तरह का वैक्स लेकर आई हूं चले फ्रेंट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीचे लाइक शेर कर दीचे और घंटी का बटन जरू दावा दीचे जिससे की मेरे नेक्स वीडियो आपको काफी अच्छा रहेगा होट वैक्स से क्या होता है फ्रेंट जितने भी हाड बाल रहते हैं बोडियों बहुत ही असानी से निकल जाते हैं कोई प्रॉब्लम ने होती है कोल्ड वैक्स में आपकी अगर इसकिन पर रैशिश वगरा यह दाने वगरा कि इस तरह की प्रॉब्ल काफी हाड निकाल दिती है लेकिन काफी लोग की सिंस ti भोती है तो उन लों को हाड हैक्स यू ना करके लॉज यूज रहें वह सारे निकल आहें तो मैं क्या करती हूँ फुलर मसाज तो देती हूँ इससे वह हई अध तो हाथा दाने बैट चाहते हैं ठीक है तो मैं आज आपको बताने वाली हो कि आपको तुछ सा राख यूज़ करना चाहिए खास करके इस मोसम में काफी गर्मी है तो है आपको और फॉल मॉस्टराइजर भी देती है कि कि तो सबसे से पहले आती है सबसे कम रेट का वैक्स आता है यह देखिए मैं टीट्री का वैक्स यूज़ करते हूं यह आता है आपका 70 रुपे का ठीक है वाक्स इसमें आराम से आप 4 से 5 बार 6 बार 10 बार तक अराम से हो जाता है अच्छा वैक्स है नॉर्मली अगर आपको वैक्स करना है तो आप इससे कर सकते हैं ठीक है सेकंड नमबर का वैक्स बताती हूं मैं आपको मिल्क वैक्स आजकल काफी डिमांड में है मिल्क वैक्स पालर पर काफी यूज होता है और मिल्क वैक्स वैसे भी आप मिल्क का नाम सुनते ही तो समझ गए होंगे कि इसमें कितना मॉस्ट्राइजर होता है तो यह मिल्क वैक्स काफी अच्छा है अगर आप इससे वैक्स कर बहुत काफी अच्छी रिजल्ट है milk wax के मैं थोड़ा सा इसका प्राइस पर जाता है 150 यह आता है तो आप इसको यूज कर सकते हैं इसमें भी hot wax cold wax दोनों तरह के आते हैं तो आप अभी गर्मियों में अगर आपको बहुत ज़्यादा अपनी soft skin चाहिए तो आप milk wax यूज कर स काफी अच्छा आती है तो या भी काफी मार्केट में अभी आया हुआ है और मेरे पास काफी यूज होता है तो मैं आज आपको बताती हूं चलिए उसके बाद आता है फ्रेंड में आपको बताती हूं Sleekka wax लिए को सर्धी उमें जबंद लातुन में काफी अच्छा रहे सुधा होता है क्यों कि बहुत ज्यदा辉ब हाड थोटा रिज़र्ट वैक्सों उम्हें मतलु हम जच्छा दीवेद कुटि तो इसके पर दिशंता ही ते आप उच्छां तो जो हम आपको बताते हूं मैं चॉकलेट वेक्स फरीक होगा परिषल जो रटी है जब शर्ट चौकलेट वेक्स उस्तक होगा तो लिड़ाट के लड़िया ँतनाँ चॉकलेट वेक्स में मौस्ट वैजर है उस तरह से चॉकलेट वैक्स में भी काफी सिय और यह स्किन को क्लियर करने बहीत है है कलियर करना मतलَّब वाईटनिस ठीक है आफकी इसकिन पे बाल तो अच्छ निकालता है उसके अलावा आपकी स्किन में वाइटनिंग लाता है तो ज्यादा तर लड़कें यही करवाती है चोकलेट वैक्स और मिल्क वैक्स कोई साभी करवा फ्रेंट रिजर्ट डॉनों के बैस्ट है और अगर आप चाहो आपके बजट में नहीं है यह तो आप सिंपल वैक्स यूज़ कर सकते है उससे भी आपके फुल बाल निकलते हैं क्योंकि उसमें मॉस्टराइजर रहता है क्योंकि सभी सहद से बनते हैं तो मॉस्टराइजर तो फुल रहता है सहद में भर पूल मॉस्टराइजर रहता है तो और आपकी स्किन के लिए बैस्ट सहद वैसे भी अगर आप नॉर्मल आपके face पर काफी अच्छ लो आएगा तो आन में आपको wax के बारे में बताया है कि कौन-कौन सा wax चल रहा है अभी present time में कौन-कौन सा चल रहा है किसकी demand ज्यादा आ रही है मेरे राजिस्थान में तो अभी इनी वैक्स का है और मुझे high society बड़े पालर बड़ी city के बारे में ज्यादा नौलेज नहीं है मैं अपनी city के बारे में बता सकती हूँ क्योंकि मैं गाउं से व्लॉंग करती हूं तो मैं आपको बता सकती हूँ अभी मेरे पास milk wax चॉक्लेट वैक्स की काफी डिमांड आती है तो आप इनको खरीद के घर पर वैक्स कर सकते हैं लॉगडाउन चल रहा है तो घर पे लाईए वैक्स आपको बता है कि आजकल मेरे यहां पर ग्रीन जोन है तो मेरा पालर निक तो काफी सारे कस्टमर आइब्रो और वैक्स के आ रहे हैं अभी अपनी जंगल लेकर साफ करवारे तो ज्यादा तर डिमांड होती ही मिरे पास chocolate wax की और milk wax की तो आज मैंने आपको दो बताई है chocolate wax और milk wax और chocolate wax मैंने आपको दोनों बताई है और अगर आपको सिंपली में करवा सकते हैं और काफी सारे वैक्स आते हैं लेकिन अभी डिमांड में यही है तो आप यह वैक्स लाकर देखिए इसको नॉस्ट्राइजर मिलेगा और आपको चोकलेट का अनन्द भी आएगा बहुत अच्छी खुश बहती है जब इसको करते हैं तो ऐसा लगता है कि अं जो आपको कमेंट्स कमेंट्स पे आ रहे थे और आप लोग समझते नहीं कोई भी वैक्स यूज़ कर लेते हैं किसी स्किन पर कौन सा करना है तो आपको फ्लीज थोड़ा सा ध्यान रखिए कि अगर आपकी संस्टिव एर ऐसे स्किन है तो आप कोल्ड वैक्स करें और अगर करना पड़ता है किसी के तो बहुत ज्यादा धाने हो जाते दो वह दाने क्या है इस किन के उपर अलग दिखते हैं काफी तक दिखते हैं तो अगर आप चाहते हो तो थोड़ी सी जानकारी आपको लेना बहुत ज़रुरी है हॉट पैक्स और कॉल्ड वैक्स में बहुत होता है हाड़ वाल निकालने के लिए ठीक है बहुत जादा गरम करके लगाया जाता है और जो कोल्ड वैक्स होता है वह आपका बहुत गुन गुना एक बार गरम करोगे जिसमें आपके हैंस कम्प्लीट हो जाएंगे आपको दोबारा गरम करने के जरूरत नहीं पड़ेगी इससे आप कोल्ड वैक्स आपको कभ यूज करने जब आपके रैशव की प्रॉब्लम हो या दान गरे या या इस तरह कि परॉब्लम होती हो तो आप कोलिवयं उसकी तो इफरेंट और आप रीका वैक्स लिए व्क्स आजए कर सकते हैं तो मेने आज आपको पास तरह का बाक बताया है, Simple Wax, Tea Tree का, Chocolate Wax, Milk Wax, Sleek Wax, और Rika Wax. ठीक है, Rika Wax को भी Sam उसी तरह से करते हैं, जैसे Normal Wax को करते हैं, रिजल्ट काफी अच्छे हैं, जड से बाल निकलते हैं, सबसे अच्छी बात मैं जूट नहीं, कि करने का तरीका परफेक्ट होना चाहिए, तो आप Simple Wax से भी काफी अच्छे बाल निकल लेंगे, तो थोड़ा सा आप ध्यान रखिए, एक तो Normal Temperature पर गरम कीजिए, बहुत जदा थंडा होने पर भी आपके बाल निकलेंगे, और बहुत जदा गरम होने पर भी परफेक्ट बाल नहीं निकलते हैं, इस्किन डैमिज होने के बहुत जदा चाहिए, तो प्लीज थोड़ा सा आप गुनगुना ही वैक्स लगाए, ठीक है, मैं गर्स करके आती है इस्किन काफी रैशिष वगेरा हो जाते हैं, जो गल्स करते हैं, तो थोड़ा सा धियार रखी कि आपको बहुत जदा घर में बहुत जदी वैक्स भी नहीं लगानी है, नॉर्मल वैक्स लगानी है, तो आपके बाल प्रॉपर निकलेंगा, वैक्स करने का तरीका मैं आपक अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजे जल्दी से और मुझे कमेंट लिखिए, मैं कुछ और नया आपके सामने लेकर आऊंगी, कल वीडियो देखती हूं किस चीज का लेकर आती हूं, मैं कमेंट पढ़ते हूं, मुझे कमेंट अच्छा लगते हैं, मुझे इस चीज को डालना चीए तो अभी लॉक्डाउन में, मैं कोशिश करूंगी कि आपको घर बैठे हूए कुछ सिखा सको, आज के लिए इतना ही नेक्स वीडियो फिर मिलते हूं, गुट नाइट